राजस्थान में मुख्यमंत्री पद की कमान कौन संभालेगा, इसे लेकर लगातार मंथन जारी है। तीन दिसंबर को नतीजे घोषित होने के बाद जयपुर सहित देश की राजधानी दिल्ली में बैठकों का दौर जारी है। इस बीच गुरुवार को बीजेपी के कुछ नवनिर्वाचित विधायकों को एक होटल में ठहराए जाने का मामला सामने आया है। प्रदेश में चर्चा की एक बड़े बीजेपी नेता के इशारे पर सीएम रेस में गोलबंदी के लिए यह किया गया। इस बीच बारां जिले की किशनगंज विधानसभा सीट से चुनाव जीतने वाले बीजेपी विधायक ललित मीणा के पिता Hemraj Meena ने बाड़बंदी का आरोप पूर्व सीएम Vasundhara Raje के बेटे Dushyant Singh पर लगाया। वहीं अब इस मामले को लेकर उस समय रिजॉर्ट में रहे बीजेपी के दूसरे विधायक Kanwar Lal Meena का बयान सामने आया है। दरअसल Kanwar Lal Meena ने इन आरोपों को खंडन किया है। मीणा ने कहा है कि उन पर और Dushyant Singh पर लगे आरोप बेबुनियाद है। Kanwar Lal Meena ने कहा है कि हम सब झालावाड़ बारां लोकसभा क्षेत्र के विधायक हैं, जो जीतने के बाद विधायक ललित मीणा के साथ आरएसएस और बीजेपी ऑफिस बारां गए थे। सुबह छह बजे अपने घरों से हम लोग आपसी में सहमति से अपनी गाड़ियों से जयपुर आए और एक होटल में रुके। बाड़बंदी जैसी बात कहना सरासर गलत है। किशनगंज विधायक ललित मीणा के पिता Hemraj Meena के आरोप पर Kanwar Lal Meena ने कहा कि उस रात करीब ढाई बजे तीस से पैंतीस लोग होटल आए और विधायक ललित मीणा को अपने साथ ले जाने लगे। परिचित नहीं होने के कारण हमने उनके साथ ललित को नहीं भेजा। वहीं बाद में जब उनके पिता आए तो हमें ललित को तुरंत भेज दिया। बता दें कि राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी के पांच विधायक के मंगलवार को जयपुर के एक रिजॉर्ट में एक साथ ठहरने से गोलबंदी के अटकलें लगाए जा रहे हैं। हालांकि बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष CP Joshi ने इस तरह की किसी भी संभावना को खारिज किया है। वहीं Hemraj Meena ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि जब मेरे विधायक बेटे ने फ़ोन पर मुझे बता दिया था तो मैंने उसे तुरंत उससे मिली जानकारी से पार्टी नेताओं को अवगत कराया। हम रिजॉर्ट में गए जहां Kanwar Lal Meena से विवाद हो गया, लेकिन हम ललित को पार्टी में कार्यकाल ले आए। जब उसने पूछा कि विधायक किसके निर्देश पर वहां ठहरे हुए थे तो उन्होंने कहा कि Kanwar Lal Meena ने Dushyant Singh का निर्देश मिलने के हवाला देकर मेरे बेटे को वहां रहने के लिए कहा था। उन्होंने कहा इसके बारे में Kanwar Lal Meena को ही बता सकते हैं कि विधायक किसके निर्देश पर वहां ठहरे हैं।